यह ऐसे प्यार से खिलाती है इनको आज़ी दिल्ली में मौसम नीम तभाई तभाई वाड़ा मौसम हो रहा है आम यहां पर मिना के गराए हुए थे उसकी आज तब्यत खरा भार इतनी जबरदस्त वाड़ी आंदी है कपड़े उठाटने उठाटने आदे से जादा उड़े तो चलो काबुमा आगे तो मिलके नीचे गए थे मैं आपने दिखाते हूं कैसी हवा नहीं है अंदी है यह अंदी दिल्ली में चल रही है अंदी दिखाते हैं आपको काव्या तू रहने दे तूड़ जाएगी यो देखो भाई हाल आपने शायद कैमरे में इतनी अच्छी मोसम है रोमेंटिक यह देखो कितनी तेज हावा ओई होई क्या मोसम है मोसम नहीं यह तो ओसम है काव्या आप कहीं उड़ना जाओ उड़ तो नहीं जाओगे आई चल चल किती तेज हावा और गेल बारिश ओई होई होई हो जोगी बाई मो जास्तो जोगाई मो जोगाई काव्याव हमारी टी शट उड़ गई थी लगता है वो भी ती शट देनी आई है तंक्यू भाई की टी शट गई तेरे सोरब की अमना तेरे सोरब तीशेट लिया चल दी ये काव्या को क्या मिला हैपी टूटू ये सारी पेस्ट्री आप खाओ गया के लिए वाव देखवा आ जाई हूँ मैं बई मिना के घर पे किसी काम से और मैंने बनाया अज लड़ू और काना के लिए खाना उनकी छोटी छोटी सी प्यारी प्यारी दो रोटियां और थोड़ी सी सब्जी और धाई तो चलो भई खाना देखे आते हैं काना जी को लड़ू काना लो खाना आ गया तुमारा ले खाना की लाउन को खाना किला उनको दोनों को बदमाशों को लडू, खाना खाना खालो नहीं खाना थोड़ा सा खालो मौसी ने खाना बनाए बिटा काना लडू आओ, खाना खाओ जल्दी आओ, फटा-फट अब खाएंगे, देखियो ये जल्दी से कि उठगई यह साम हो गई कि तुम्हारी साम हो गई लडू को पाल आपकी शाम हो गई आप उठगई हो आप देखो बहुको कावया खिला रही है काणा और लडू को यह ऐसे प्यार से खिलाती है इनको वो काना है बेटा काना कौन सा है काविया काना यह तो लड़ू है यह काना है हां और वो लड़ू है है ना प्यारी है यह दोनों यह दो कि अधर आज का मारा काम खतम हम चल पड़ें आप अपने गड़ पी क्योंकि मीना की है तब्यक्त खराब उसको है बैकपीन काफी ज्यादा तो इसलिए उसे थी आज मेरी जरूरत और मैं आगई क्योंकि वह मेरी जरूरत प्खड़ी होती है तो वही वह मेरी काम आती है तो मैं कैसे नहीं आती तो मैं भी फटा फटा आ गई और मोसम और रखा बड़ा थंडा सा प्यारा प्यारा सा अब हम चल पड़े हैं घर की तरफ महां पे इंतजार कर रहे हैं मलिक साहब और मूस नहीं है भाई भाई भार है कि अब फिर से आएंगे अग चलो बोब चलते हैं सोरफ चोड़के आएगा में घर लोग चल पड़े हम घर की तरफ सोरफ के साथ सागवां चोड़के आ रहे हैं हमें घर हमारे है यह पीछ्य मलिक सावद्ध हैं चोटा मलिक ये खावया मलिक अब चल पड़े अपने घर की सरफ आज का दिन रहा बढ़ा बीबी बता ही नहीं चला दिन का कब खतम हो गया ये मेरा पती विचारा बिना पतनी के परेशान नींद फूरी करते हुए शांती की क्योंकि कुछ ऐसी निकम्मी शैतान उलादे नहीं थी इनके बस चलिए पहुच गए हम अपने फाइनल अपने घर पे ये आगी हुआ है और करते हैं इस ब्लोग को यहीं पर एंड कल फिर मिलेंगे एक और नहीं दिन और एक और नहीं ब्लोग के साथ तब तक अपना पुप सारा कहल रुखें आधी रादे रादे